हेलो फ्रेंड्स, हम देख रहे थे अपनी physical pharmaceutics second B pharmacy fourth semester. तो हमारी यूनिट फर्स्ट चल रही थी और लेक्चर वन हम देख चुके थे। आज हम देखेंगे लेक्चर सेकंड, और इसमें हमने जो Cover किया था वो था colloidal dispersion क्या होते हैं, मतलब कॉलॉइडल के बारे में सारा कुछ जाना था। Then हमने इसकी क्लासिफिकेशन देखे थे। तो आज हम जानेंगे इन्हीं क्लासिफिकेशन के कुछ जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स यानी कि प्रॉपर्टीज। तो इसके बारे में हम सारा कुछ आज जानने वाले हैं। वैसे तो ये उन्हीं क्लासिफिकेशन में Cover हो गई थी, लेकिन यहाँ पे हमको जो है अलग से कुछ हमने बना रखी है, वो हम आपको यहाँ पे दिखाएंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे आपको दिख रही होगी कुछ चार्ट के फॉर्म में, ठीक है। तो अभी ये देख के बहुत ज़्यादा लग रहे होंगे, लेकिन ये एक्चुअली में बहुत सिंपल है, तो डरना वरना नहीं है बिल्कुल भी। तो चलिए समझते हैं क्या। तो हमने पढ़ा था, पहले हम क्लासिफिकेशन जानते हैं, then ये हमको बहुत ज़्यादा ईजी रहेंगे। क्लासिफिकेशन में हमने देखा था कि ये हमारा on the basis of their particle size, particle size के बेस पे ये हमारे तीन तरह से थे। पहला हमारा था molecular dispersion, यानी कि यहाँ पे पार्टिकल साइज हमारा जो है एक नैनोमीटर से छोटा था। फिर हमारे थे कोर्स वाले, इसमें हमारा एक माइक्रोमीटर से बड़े थे। Then हमारे यहाँ पे आते हैं colloidal dispersion, उसमें क्या था, हमारे जो पार्टिकल साइज थे वो एक नैनोमीटर से बड़े और हजार नैनोमीटर यानी कि एक माइक्रोमीटर से छोटे थे। ये हमारी थी क्लासिफिकेशन। अब उन्हीं के बेस पे यहाँ पे जो हमें इसकी प्रॉपर्टीज बांटी गई इन तीनों की, molecular dispersion की अलग है, colloidal dispersion की अलग है और कोर्स Dispersion की अलग है। तो फ्रेंड्स, अगर आपने लेक्चर वन नहीं देखा हो तो वो जाके आप जरूर देख लेना, वो मतलब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। स्टार्टिंग हुई है वो उसकी यूनिट की, तो वो मतलब आपको समझना बहुत जरूरी है कि आखिर होते क्या है ये वाला, ठीक है। तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बाकी आप नीचे जाएंगे या चैनल के अंदर आप playlist में जाएंगे, वहाँ पर आपको सारी वीडियोज मिलती रहेंगी लेक्चर वाइज। चलिए पहले हम समझते हैं कैरेक्टरिस्टिक क्या होते हैं, प्रॉपर्टीज यहाँ पे। तो पहले हमारी जैसे पार्टिकल साइज रेंज है, तो इन्हीं के बेस पे तो ये हमारे क्लासीफाई किए गए थे। तो हमको पता है कि जो मॉलिक्यूलर वाले होते हैं ये हमारे होते हैं एक नैनोमीटर से छोटे, फिर कॉलोइडल वाले एक नैनोमीटर से थाउजेंड नैनोमीटर के बीच, then हमारे कोर्स Dispersion होते हैं हमारे एक माइक्रोमीटर यानी कि एक माइक्रोन से बड़े। तो यहाँ पे हम एक सॉल्यूशन देखते हैं, इसी के बेस पे हम फिर बाकी की जो भी प्रॉपर्टीज है इन सबको समझेंगे। तो लेट कीजिए ये हमारा एक क्या है, पूरा का पूरा सॉल्यूशन है, जिसको हम बोलते हैं Dispersion सॉल्यूशन, या फिर हम बोल सकते हैं यहाँ पे colloidal dispersion, ठीक है। ये इसमें दो चीजें हमारी होती हैं, एक हमको बताया था एक Dispersion phase होता है, एक Dispersed medium होता है। फेस हमारा ये हमारे पार्टिकल्स होंगे, ये पार्टिकल जो इसमें हम डिजोल्व कर रहे हैं। Then हमारा मीडियम होगा ये वाला लिक्विड जिसके अंदर हम इसको डिजोल्व कर रहे हैं, और ये दोनों मिलकर हमारा क्या बनाते हैं, सॉल्यूशन। अब ये मीडियम तो हमारे जैसे एग्जांपल ले लो, ये हमारा वाटर हो गया। अब जो Dispersed phase है इसमें अगर ये हमारा पार्टिकल आपको दिख रहा होगा, ये पार्टिकल का जो एक इंडिविजुअल पार्टिकल का साइज अगर हमारा एक नैनोमीटर से छोटा है तो हमारे हो जाते हैं मॉलिक्यूलर वाले, यानी कि इन्हीं को हम बोलते हैं ट्रू सॉल्यूशन, जो हमारे एक्चुअल में सॉल्यूशन होते हैं। फिर यहाँ पे एक नैनोमीटर से थाउजेंड नैनोमीटर के बीच में आ जाते हैं, ये हमारे हो जाते हैं कॉलोइडल वाले, और एक नैनोमीटर से बड़े आ जाते हैं कोर्स। अब हम यहाँ पे इसी के बेस पे देखते हैं विजिबिलिटी। अब विजिबिलिटी की बात की जाए तो यहाँ पे मॉलिक्यूलर में हमारे जो है साइज बहुत छोटा है, इसकी वजह से ये इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, आपने ये देखा था इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप हमारा वो माइक्रोस्कोप होता है जिसमें हम मतलब अच्छे से विजिबल इमेज देख सकते हैं, जो मतलब छोटे से छोटे पार्टिकल की, बैक्टीरिया वगैरह का हम उससे देखते थे। लेकिन यहाँ पर ये इतने छोटे हो गए कि इसको हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से भी नहीं देख पा रहे हैं। तो बस यही है। उसके बाद यहाँ पे colloidal dispersion, ये हमारा इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में विजिबल हो जाता है, लेकिन ये ऑर्डिनरी जो माइक्रोस्कोप होते हैं जैसे सिंपल वाले, कंपाउंड वाले, ऑप्टिकल वाले, उन सबसे हम इसको नहीं देख सकते हैं, ये वाले जो पार्टिकल्स होते हैं। बाकी इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में ये विजिबल हो जाते हैं।
और इसके बाद कोर्स Dispersion है, तो ये वाला हमारा जो है नॉर्मल कंडीशन, नॉर्मल में भी हम देख सकते हैं कि इसका साइज हमारा एक माइक्रोमीटर से बड़ा होता है, यानी कि काफ़ी बड़ा साइज हो गया ये हमारा छोटे पार्टिकल्स के अपोजिट। फिर हमारा आता है डिफ्यूजन रेट। तो डिफ्यूजन रेट का मतलब होता है डिफ्यूज होना, किसी चीज़ में अच्छे से मिक्स हो जाना, मिलना। तो मतलब आप देखे होंगे अगर बॉडी में हम कोई ड्रग्स वगैरह खाते हैं तो हम देखते हैं उसका डिफ्यूज रेट कितना है, उसकी बायोअवेलेबिलिटी क्या है। उसी तरह से आप यहाँ समझ सकते हैं। तो यहाँ पे डिफ्यूज रेट हमारा इसका सबसे ज़्यादा होता है रैपिड, क्योंकि molecular dispersion में हमारे क्या होते हैं, पार्टिकल साइज बहुत छोटे होते हैं। देन हमारा colloidal dispersion में क्या होता है, बहुत स्लो हो जाता है, लेकिन बहुत स्लो होता है क्योंकि इसके भी पार्टिकल हमारे एक नैनोमीटर से थाउजेंड नैनोमीटर के बीच में आ जाते हैं। देन हमारे कोर्स वाले जो एक नैनोमीटर से बड़े होते हैं, एक माइक्रो इससे एक माइक्रोमीटर से बड़े होते हैं, ये तो हमारे होता ही नहीं है। तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा नॉट डिफ्यूज। देन हमारा सेपरेशन, सेपरेशन मतलब क्या है कि ये दो हमारी जो चीज़ें हैं Dispersion वाली और फेस और मीडियम, इन दोनों को हम अलग अलग सेपरेट कर सकें। मतलब हमको Dispersed phase को इस पूरे डिस्पर्स सॉल्यूशन से बाहर निकालना है, तो इसको हम बोलेंगे यहाँ पे सेपरेशन। तो जो इसका तो हमारा पॉसिबल नहीं है molecular dispersion का, क्योंकि इसके जो पार्टिकल साइज बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं और इसको हम किसी से भी मतलब सेपरेट आउट नहीं कर पाते हैं। देन colloidal dispersion की बात आती है तो इसमें मतलब छोटे होते हैं, लेकिन हम सेंट्रीफ्यूगेशन वगैरह से इसको सेपरेट आउट कर सकते हैं। देन हमारा कोर्स Dispersion आता है, तो यहाँ पे हमारा जो सेपरेशन है वो हम मतलब नॉर्मल फिल्टर पेपर से भी कर सकते हैं, क्योंकि इसका साइज जो है बड़ा होता है। देन सेटलिंग ऑफ पार्टिकल, यानी कि इसमें जो पार्टिकल जी हमारे होते हैं जो ऊपर मतलब पूरे जिगजैग मोशन में होते हैं, तो इनका यहाँ नीचे यहाँ सेटल हो जाना, इसको यहाँ पे बोलेंगे सेटलिंग ऑफ पार्टिकल। तो इसमें तो हमारे सेटल नहीं होते, होमो जो मॉलिक्यूलर वाले होते हैं ये हमारे सेटल नहीं होते हैं। देन colloidal वाले होते हैं, ये हमारा अगर सेंट्रीफ्यूगेशन, वही मैंने बताया सेंट्रीफ्यूगेशन प्रोसेस से ये हमारे नीचे हो जाते हैं, मतलब क्रॉस हो जाते, बैठ जाते हैं। देन हमारी कोर्स Dispersion आती है, ये हमारे अंडर ग्रेविटी, मतलब अगर नॉर्मल कंडीशन में हम रख दें, इस पर कोई भी हम मतलब मेथड यूज ना करें, तब भी जो हमारे पार्टिकल होंगे वो कुछ टाइम बाद यहाँ नीचे बैठ जाएंगे। ठीक है फ्रेंड, बाकी एक चीज़ मैं यहाँ पे और बताऊंगा, जो हमारा सेपरेशन था उसमें जैसे हम नॉर्मल फिल्टर पेपर से हमने इसको पास कर लिया था, लेकिन जो colloidal वाला होता है ना वो हमारा सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, ये हमारी एक अल्ट्रा फिल्ट्रेशन होती है, यानी कि आपने अगर जो बॉडी की स्किन में आपने कुछ सुना होगा ना, परमिएबल मेम्ब्रेन है हमारी जो मेम्ब्रेन होती है उसमें ये मतलब माइनर से जो पार्टिकल होते हैं उसको ये पास कर देते हैं, लेकिन ये वाले जो है colloidal वाले ये उससे पास नहीं हो पाते हैं। फिर हम यहाँ पे आते हैं नेचर। तो नेचर कैसा है ये हमको पता ही है कि ये वाला हमारा होता है होमोजीनियस, क्योंकि ये ट्रू सॉल्यूशन होता है और इसमें एक ही फेस हमको दिखाई देता है। colloidal वाले होते मतलब दिखते होमोजीनियस की तरह, लेकिन एक्चुअल में होते heterogeneous है, क्योंकि इसके अंदर हमारे टू फेस होते हैं और ये भी हमारा heterogeneous होता है कोर्स वाले। देन अपीयरेंस देखो, मतलब अपीयरेंस मतलब क्या है, दिखते कैसे हमको। तो ये हमारे जो होमोजीनियस है ये हमारे बिल्कुल ट्रांसपेरेंट दिखते हैं, क्योंकि ये हमारे ट्रू सॉल्यूशन होते हैं और हमको सिंपल एक ही फेस दिखाई देता है। देन ये हमारे हल्के क्लाउडी नेचर के होते हैं, क्लाउडी मतलब थोड़े थोड़े इसमें छोटे ही पार्टिकल होते हैं लेकिन होते हैं, तो ये हमारे क्या हो जाते हैं मतलब बादलों की तरह आपको हल्के हल्के दिखाई देंगे। देन ये वाला हमारा होता है, ये भी क्लाउडी नेचर का होता है, लेकिन ये थोड़ा ज़्यादा डार्क होता है उससे। फिर हमारे बात आती है टिंडल इफेक्ट की। तो टिंडल इफेक्ट हमारे ये वाले शो नहीं करते हैं, क्योंकि इसमें हमारे पार्टिकल साइज होते ही नहीं है, वो मतलब पार्टिकल माइनर हो गए क्योंकि बहुत छोटे, तो इससे जब लाइट पास होगी तो वो पूरी की पूरी पास हो जाएगी, वो इन पार्टिकल से टकराएगी नहीं, तो वो कोई भी इफेक्ट अपना शो नहीं करेगी। लेकिन यहाँ पे ये वाला जो हमारा है कोलॉइडल, इसके हमारे पार्टिकल वन नैनोमीटर के करीब होते हैं, तो इससे जब भी कोई लाइट पास होती है वो इन पार्टिकल पे लगेगी और स्कैटर्ड हो जाएगी, तो वो हमारा टिंडल इफेक्ट शो करेगी। बाकी टिंडल इफेक्ट के ऊपर हमारी आगे की जो वीडियो आएगी प्रॉपर्टीज वाली, उसके अंदर हम इनको और ब्राउनियन मोशन, इन दोनों मोशन को हम अच्छे से देखने वाले हैं। देन ये भी हमारे जो है इसको शो करते हैं। ब्राउनियन मोशन वही जिगजैग वाला होता है, तो यहाँ पे तो पार्टिकल बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं, इसमें नहीं होता है, लेकिन यहाँ पे ये वाला हमारा शो करेगा और ये हमारा हमारा शो करेगा, ये दोनों हमारे इसको शो करेंगे, तभी जो है इस पर हमारे टिंडल इफेक्ट होगा। फिर एग्जाम्पल की बात करते हैं तो जो मॉलिक्यूलर है उसके सबसे छोटे माइनर होते हैं, तो यहाँ पे ऑक्सीजन आ जाती है, बाकी कुछ अदर गैसेस आ जाते हैं, बाकी कुछ आयंस हो गए, बाकी ग्लूकोज का जो सॉल्यूशन होता है, ये सारी चीज़ें हमारी आ जाती हैं molecular dispersion में। देन हमारा colloidal dispersion की बात करें तो यहाँ पे चीज़ हो गया, बटर हो गया, jelly, paint, milk, shaving, natural, synthetic, poly, synthetic and मतलब पॉलीमर, ये नेचुरल एंड सिंथेटिक पॉलीमर, उसके बाद ब्लड, तो ये हमारी इसमें आ जाती हैं। देन हमारा इसमें आ जाता है कोर्स Dispersion में सस्पेंशन आ जाता है, ग्रेन ऑफ सैंड आ जाता है, मोस्ट और जो मोस्टली यूज होते हैं फार्मास्यूटिकल्स में इमल्सन हो जाते हैं, सस्पेंशन, ये हमारी चीज़ आती है। बाकी रेड ब्लड सेल्स हमारा अकेला आता है, वो उसका भी साइज हमारा इससे बड़ा होता है। तो ये चीज़ें हमारी आ जाती हैं इसके अंदर। आई होप आपको ये टॉपिक समझ आ गया होगा। देन हम अपना दूसरा समझते हैं size and shapes of colloidal particles, यानी कि जो हमारे कॉलोइडल के पार्टिकल्स हैं, प्रॉपर्टीज हैं, उनके साइज एंड शेप क्या है, किस तरह से वो डिफर करती हैं। तो बात की जाए तो पार्टिकल साइज को पहले हम देखेंगे, देन हम शेप को देखेंगे। तो साइज पे तो बात वही है कि ये हमारे तीन तरह से होते हैं, मॉलिक्यूलर मतलब लेस देन एक नैनोमीटर, कॉलोइडल मतलब एक से थाउजेंड के बीच, और कोर्स मतलब एक माइक्रो यानी कि थाउजेंड नैनोमीटर से बड़े पार्टिकल। अब क्या होता है कि जो पार्टिकल साइज हमारे होते हैं ना, ये हमारे कलर पे भी मतलब कलर को इन्फ्लुएंस कर देते हैं। थोड़ी अजीब बात है ना, लेकिन ऐसा होता है एक्चुअल में। और ऐसा हो क्यों रहा है ये मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ। क्योंकि ऐसा होता है कि जितनी ज़्यादा मतलब कोई भी जो हमारे पार्टिकल्स हो गए तो पार्टिकल क्या करते हैं, वेव लेंथ जो हमारी लाइट आती है ना, लाइट पास होती है, उसकी वेव लेंथ को एब्जॉर्ब करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, समझना थोड़ा सा कि ये हमारा पार्टिकल साइज है, ये हमारा कलर को कैसे बदलता है, आखिर Dispersion जो हमारे कॉलोइडल होते हैं उसके कलर को कैसे इन्फ्लुएंस करता है, बदलता है, चेंज करता है। तो ये समझो कि जो भी हमारी लाइट होती है उसकी जो वेव लेंथ होती है वही तो हमारी क्या होती है, किसी भी ऑब्जेक्ट जैसे ये है, इस पर हमारी लाइट गिर रही है, फिर वो लाइट रिफ्लेक्ट होकर हमारी आंखों पर आ रही है, तभी तो ये हमको दिखाई दे रहा है ना। इसी तरह हमारा फिनोमेना चलता है कलर का। लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि जो लाइट होती है ना उसकी वेवलेंथ हमारी पार्टिकल्स के साइज होते हैं वो एब्जॉर्ब करते हैं। अब क्या होता है, larger the particle shorter the wavelength transmitted. ऐसा होता है कि जैसे मान लो ये हमारी इतनी रे आ रही है, ठीक है, अब ये पार्टिकल क्या है हमारा छोटा है, ये छोटा है तो क्या करेगा, ये मैक्सिमम लाइट को अपने मतलब क्रॉस करेगा, ट्रांसमिट करेगा। यही तो होता है वेवलेंथ मैक्सिमम। ये हमारा थोड़ा बड़ा, ये इसको थोड़ा कम करेगा, फिर ये और बड़ा, ये बिल्कुल और कम करेगा, ये उससे भी बड़ा, तो ये हमारा बहुत ही कम वेवलेंथ को क्या करेगा, ट्रांसमिट करेगा। यानी कि जितना ज़्यादा पार्टिकल होगा वो उतना ज़्यादा लाइट को एब्जॉर्ब कर लेगा और कम लाइट को मतलब एमिट करेगा, ट्रांसमिट करेगा। इसी वजह से जो है सेम मतलब पार्टिकल वही, मतलब पार्टिकल का साइज डिफरेंस है लेकिन चीज़ वही है, colloidal dispersion ही है, लेकिन पार्टिकल के साइज के डिफरेंट होने की वजह से उसका जो है कलर भी हमारा डिफरेंट आने लगता है। जैसे एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ बताता हूँ, ये हमारा है गोल्ड colloidal dispersion में और ये हमारा गोल्ड है कोर्स Dispersion में।
तो लेट कीजिए, ये हमारा एक एग्जांपल है colloidal dispersion का और ये हमारा कोर्स डिस्पर्जन का। अब इसमें जो हमारा गोल्ड है वो हमारा वाटर में डिसॉल्व हो रखा है यहाँ पे। अब क्या होगा, यहाँ पे जो गोल्ड है ना वो हमारा क्या है, colloidal dispersion, मतलब क्या है, इसका साइज हमारा क्या है, छोटा है बहुत ज्यादा, और ये हमारा कोर्स में है तो यहाँ पे जो हमारा गोल्ड के पार्टिकल का साइज है ये हमारा बड़ा है। तो चीज वही है, गोल्ड का सॉल्यूशन है हमारा यहाँ पे वाटर के साथ, गोल्ड का सॉल्यूशन है वाटर के साथ, लेकिन ये हमारा कॉलोइडल है, मतलब पार्टिकल साइज छोटे हैं, गोल्ड के पार्टिकल साइज छोटे हैं, ये हमारा थोड़ा कोर्स है यानी कि गोल्ड के पार्टिकल साइज इसके मुकाबले इससे बड़े हैं। तो ये वाला जो हमारा होगा ना, ये हमारा होगा रेड कलर, यानी कि इसमें हमारा शो होगा ये पूरा का पूरा जो हमें दिखेगा, ये सॉल्यूशन हमें दिखेगा रेड कलर का, और जो ये वाला कंपाउंड होगा, ये वाला जो सॉल्यूशन है ये हमको यहाँ पे दिखेगा ब्लू कलर का। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये भी हमारा सेम है, ये भी मतलब सॉल्यूशन वही है गोल्ड इन वाटर, ये हमारा सॉल्यूशन है गोल्ड इन वाटर, और ये भी हमारा है गोल्ड इन वाटर, सॉल्यूशन एक ही है, लेकिन क्या है कि केवल उनके जो सॉल्यूशन का जो पार्टिकल साइज है ना वो हमारे डिफरेंट है, और उसी के बेस पे आप देख सकते हैं ये हमारा रेड कलर शो कर रहा है और ये हमारा ब्लू कलर शो कर रहा है। तो इससे हम यहाँ पे बोल सकते हैं इजीली तरीके से जो हमारे पार्टिकल साइज होता है ना ये हमारा कलर को इन्फ्लुएंस करता है, या हम बोल सकते हैं कलर को चेंज करता है। तो ये हमारा सिंपल प्रॉपर्टीज था। बाकी क्या है कि ये हमारा जो पार्टिकल साइज होता है ये हमारा अगर डिक्रीज हो, यानी कि जब हम पार्टिकल साइज को छोटा करते हैं तो वो हमारा सरफेस एरिया को इंक्रीज करता है, और अगर सरफेस एरिया किसी का इंक्रीज हो जाता है तो उसकी सॉल्युबिलिटी भी इंक्रीज हो जाती है। अब लोग कंफ्यूज इसमें होते हैं कि मान लो हम कोई पार्टिकल है उसको अगर हम छोटा कर रहे हैं तो उसका सरफेस एरिया कैसे बढ़ रहा है, सरफेस एरिया भी तो घटना चाहिए ना। तो चलिए इसको हम यहाँ पे एक एग्जांपल से समझते हैं, आपको ये बहुत अच्छे से समझ आएगा एकदम। तो आप ये समझिए, लेट की एक हमारा ये पार्टिकल है कोई, ठीक है, और इसका सरफेस एरिया यहाँ पे हम पॉइंट ले लें तो यहाँ से यहाँ तक पूरा जो सरफेस एरिया अगर हम इसको ऐसे खोल के रख दें तो ये हमारा लगभग दो मीटर है। एग्जाम्पल समझिए। अब हमने क्या किया, इसको हम क्या करते हैं इंपैक्ट से या किसी से हम इसके पार्टिकल साइज को छोटा करते हैं। तो हमने क्या किया, यहाँ से इस तरह से इसको चार भागों में डिवाइड कर दिया। अब हम चार भागों में डिवाइड करके इन चारों को अलग अलग लिखते हैं। तो ये हमारा आ गया ऐसे, फिर ये हमारा आ गया ऐसे, फिर ये हमारा आ गया ऐसे, और ये चौथा हम रख देते हैं ऐसे। तो यही वाला था, इसको हमने यहाँ पे देखिए ऐसे चार अलग अलग कोने हमारे बन गए। अब हमने अगर एक चीज नोटिस की हो, अगर हम इसको पलट के खोल दें, एक और सिंपल करने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ से हमने इसको काउंट किया था, यहीं से हम इसको क्या करते हैं ओपन कर देते हैं। तो ये हमारा कुछ इस तरह का बनेगा, और ये हमारा आ गया यहाँ पे तीन, फिर ये, ये और ये, तो इस तरह से हमारा बन जाएगा। ये वाला हमारा एक पोर्शन अलग है, ये पोर्शन अलग है, तो ये एक पोर्शन, दो पोर्शन, तीन पोर्शन, चार। तो इस तरह से हमने क्या किया, इसके पार्टिकल साइज को छोटा कर दिया। अब ये जो हमारा सरफेस एरिया भी हम इसका देखेंगे, ये हमारा दो मीटर था। अब यहाँ पे देखो ये हमारा हो गया दो, ये, ये और ये, तो ये हमारा चारों का मिला के हमारा यहाँ पे होगा दो मीटर। प्लस हमने इसका पार्टिकल साइज छोटा किया, तो इस वजह से ये वाले जो हमारे आ गए ना, एक यह बन गया, फिर ये बन गया, फिर ये बन गया, फिर ये बन गया, तो ये वाले हमारे नए सरफेस एरिया भी तो क्रिएट हो रहे हैं ना।
तो इनका अगर कुछ भी मान लो एक एक मीटर भी होगा तब भी ये हमारा चार मीटर बढ़ गया। मतलब आप देखो यहाँ हमने पार्टिकल साइज छोटा किया लेकिन इसका सरफेस एरिया था वो हमारा क्या हो गया, बढ़ गया। तो इसीलिए कहते हैं कि जब भी हम किसी चीज को यहाँ पे छोटा करते हैं तो उसका सरफेस एरिया बढ़ जाता है। वही वाला एग्जाम्पल जनरल लोगों ने मजाक में पूछा होगा कि अगर समोसा कोई है, अगर उसका हम एक कोना काट दें या हम ट्राइंगल का एक कोना काट दें तो उसके कितने कोने बचेंगे। लोग कहते हैं इसी तरीके से दो, लेकिन ऐसा नहीं होता। अगर समोसा या त्रिकोण का अगर हम एक कोना काट देते हैं तो उसके फिर चार रह जाते हैं। दो तो ये थे, उसके बाद यहाँ काटने के बाद एक ये बन गया और एक ये बन गया। तो वही यहाँ पे हिसाब है कि यहाँ पे जब हम पार्टिकल साइज को छोटा करते हैं तो उसका सरफेस एरिया जो है इंक्रीज हो जाता है, और अगर सरफेस एरिया किसी का इंक्रीज होता है तो वो क्या करता है, उसकी सॉल्युबिलिटी को बढ़ा देता है। तो यही हमारा था यहाँ पे कि पार्टिकल साइज कैसे इन्फ्लुएंस करता है प्रॉपर्टीज को, कैसे क्या होता है, ये दो चीज आपने देख ली। इसका एग्जाम्पल गोल्ड ब्लेड वाला और यहाँ पे हमारा है प्लेटिनम Colloid. तो ये चीज। अब हम दूसरा देखते हैं अपने पार्टिकल शेप का। तो शेप जो हमारे होते हैं ना यहाँ पे, ये हमारे बेसिकली दो चीज़ों पे डिपेंड होते हैं कि जो हम colloidal सॉल्यूशन बना रहे हैं उसको हम किस तरह से बना रहे हैं, कौन सा मेथड यूज करके हम उसको प्रिपेयर कर रहे हैं। दूसरा हमारा क्या है, टाइप ऑफ इंटरेक्शन, मतलब जो हमारे सॉल्यूट Dispersed phase और Dispersion medium दो चीज़ होंगी, उनके बीच में कौन सा इंटरेक्शन फोर्स लग रहा है, तो इन दो चीज़ों पर डिपेंड होते हैं। बाकी यहाँ पे अगर हम मतलब जनरल टर्म में देखें तो क्यूबिकल शेप के होते हैं, स्पेरिकल शेप के होते हैं, spiral thread, cylindrical, disc and rod shape. तो ये कुछ तरीके के हमारे शेप के होते हैं हमारे पार्टिकल शेप यहाँ पे, और इसको जो हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में ही देखकर ये पता लगाते हैं। ठीक है फ्रेंड, बाकी यहाँ पे मैंने कोई शेप बना रखी है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये हमारे कुछ स्पेरिकल शेप के आ गए यहाँ पे, फिर ग्लोब्यूल्स आ गए, और ये हमारा एक सर्फेक्टेंट का एग्जाम्पल है। Then यहाँ पे ये हमारे शॉर्ट रॉड की तरह हो गए। Then हमारे यहाँ पे आते हैं प्रोलेट एलिप्सॉइड, तो इस तरह के हमारे शेप हो गए यहाँ पे दूसरा। Then यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे ऑबलेट एलिप्सॉइड, जो यही था इसका दूसरा तरीका। यहाँ पे ये हमारे कोई शेप में है, यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे, ये तो बर्गर की तरह लग रहा है, ये हमारे शेप है। Then हमारा ये थ्रेड यानी कि धागे की तरह हमारे शेप में आ जाते हैं, ये हमारे लूजली कॉइल, ये सी ओ I L D है, लूजली कॉइल थ्रेड है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा धागे की तरह, ये हमारे कुछ शेप है। Then यहाँ पे हमारा ये कुछ शेप में इस तरह आ जाते हैं, यानी कि लॉन्ग रॉड हो गई। Then हमारे यहाँ पे थ्रेड्स हो गए। Then ये हमारा बिल्कुल भी ब्रांच थ्रेड है, यानी कि धागे की शेप में, लेकिन ये एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। तो इस तरह के हमारे ये कुछ शेप आ जाते हैं। ये हमारा एस्बेस्टॉस का है और ये हमारा है तंबाकू मोज़ेक वायरस का। तो ये कुछ शेप थे, आपको बस यहाँ पे देख लेना है कैसे क्या होते हैं। उसके बाद ये भी हमारा जो है कलर को इन्फ्लुएंस करता है। एग्जाम्पल अगर देखें तो जो हमारा गोल्ड है, अगर वो स्फेरिकल शेप में है, स्फेरिकल मतलब आप समझ रहे होंगे गोल के शेप, गोल राउंड शेप में, सर्कल शेप में, तो वो हमारा रेड कलर शो करता है। और अगर वो डिस्क शेप में है, डिस्क लाइक शेप में, तो वो हमारा ब्लू कलर शो करता है। तो ये हमारे थे आज का पूरा टॉपिक। I hope आप लोग को समझ आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में अपना समझ करेंगे classification of colloids and comparative account of their general properties. तो इस टॉपिक को जो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में Cover करेंगे। तो I hope ये समझ गए होंगे। बाकी नोट्स की बात है, आप website पे जाइए, डिस्क्रिप्शन में विजिट कीजिए, website मिलेगी, वहां पे जाके आप नोट्स जो है इजीली download कर सकते हैं फ्री में। ठीक है फ्रेंड, तो I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा कैसे क्या करना है। तो मिलते हैं आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए friend thank you, take care and comment कीजिए, Like कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Bye bye.